मैं आपको एक तरीका बताना चाहता हूँ। यह संख्याओं को अपने मन में घटाने में मुझे बहुत उपयोगी लगा। ज़रूरी नहीं यह कागज़ पर तेज़ी से हो, लेकिन हम जो करते हैं, ये उसको याद रखना आसान बनाता है। आइए एक दो सवाल हल करें। नौ हज़ार चार सौ छप्पन में से सात हज़ार पाँच सौ नवासी घटाएँ। तो जिस तरह मैं मन में गिनता हूँ, मैं कहता हूँ नौ हज़ार चार सौ छप्पन में से सात हज़ार पाँच सौ नवासी घटाएँ। पहली चीज़ मैं करूँगा, एक सवाल पूछूँगा, नौ हज़ार चार सौ छप्पन में से सिर्फ़ सात हज़ार घटा क्या होगा? यह काफ़ी आसान है, क्योंकि पहले नौ हज़ार में से सात हज़ार घटाना है। तो हम क्या करेंगे, हम इसे काट सकते हैं और इसमें सात हज़ार घटाते हैं तो यहाँ दो हज़ार चार सौ छप्पन बचते हैं। तो मैं मन में गिनता हूँ कि नौ हज़ार चार सौ छप्पन घटा सात हज़ार पाँच सौ नवासी भी वही होगा, जो दो हज़ार चार सौ छप्पन घटा पाँच सौ नवासी होगा, क्योंकि हमने दोनों संख्याओं में सात हज़ार कम कर दिए, जो हमें करने ही पड़ते। अब हमें दो हज़ार चार सौ छप्पन में से पाँच सौ नवासी घटाने हैं, तो पहले हम दोनों संख्याओं में से 500 घटाते हैं। यदि नीचे वाली संख्या में से 500 घटाते हैं तो ये 5 समाप्त हो जाएगा। यदि ऊपर वाली संख्या में से 500 घटाएँ तो क्या होगा? 2456 घटा 500। इसे सोचने का आसान तरीका है, 24 घटा 5 कितने हुए? ठीक है, यह 19 होगा। इस तरह शेष बचेंगे 1956। अब थोड़ा ऊपर चलते हैं। इस तरह ये 1956 है। अब मूल समस्या कम होकर केवल 1956 घटा नवासी रह गई। अब हम दोनों में से 80 घटा सकते हैं। अब यदि हम नीचे की संख्या में से 80 घटाते हैं तो 8 समाप्त हो जाता है और नवासी में से 80 घटाए तो 9 बचता है। यदि ऊपर की संख्या में से 80 घटाते हैं तो क्या होगा? या ऐसे सोचें कि एक सौ पिचानवे घटा 8 क्या होगा? आइए देखें। 15 घटा 8 बराबर 7। इस तरह एक सौ पिचानवे घटा 8 बराबर एक सौ सत्तासी होगा। हमारे पास 6 पहले से है, इसलिए हम कहेंगे एक हज़ार नौ सौ छप्पन घटा 80 बराबर एक हज़ार आठ सौ छिहत्तर। अब समस्या कम होकर एक हज़ार आठ सौ छिहत्तर घटा 9 रह गई है। इसे हम मन में कर सकते हैं, छिहत्तर में से 9 घटाएँ तो सड़सठ होगा। इस तरह हमारा अंतिम जवाब है एक हज़ार आठ सौ सड़सठ। और आप देख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि इसे तेज़ी से किया जाए जैसे हमने पिछले वीडियोस में किया है, लेकिन मैं इसे पसंद करता हूँ क्योंकि किसी भी चरण में हमें केवल दो संख्याएँ याद रखनी है। हमें केवल ऊपर और नीचे वाली नई संख्याएँ याद रखनी होती हैं। नीचे की नई संख्या हमेशा मूल संख्या की बची हुई संख्या होती है। तो अब तुलना करने के लिए और पक्का करने के लिए कि हमारा जवाब सही है, हम इसे परंपरागत तरीके से हल करते हैं।
नौ हज़ार चार सौ छप्पन घटा सात हज़ार पाँच सौ नवासी। तो इसको करने का सामान्य तरीका है, मैं हमेशा उधार याद रखता हूँ। तो पहले ऊपर की सभी संख्याओं को देखें, क्या ये नीचे की सभी संख्याओं से बड़ी हैं? हम यहाँ दाएँ से शुरू करते हैं। छह निश्चित ही नौ से बड़ा नहीं है, इसलिए हमें उधार लेना होगा। इसलिए दहाई के स्थान से एक दहाई या एक उधार लेते हैं, इससे छह बन जाता है सोलह और पाँच रह जाता है चार। अब हम दहाई के स्थान पर जाते हैं। चार इस आठ से बड़ा होना चाहिए, इसलिए सैकड़ा के स्थान से एक उधार लेते हैं। अब चार हो जाता है चौदह, यानी चौदह दहाइयाँ, क्योंकि हम दहाई के स्थान पर हैं और यह चार रह जाता है तीन। अब ये दोनों कॉलम ठीक नजर आते हैं, लेकिन यहाँ तीन है जो पाँच से छोटा है। अब हमें फिर उधार लेना होगा। अब तीन बन जाता है तेरह और नौ रह जाता है आठ। अब हम घटाने के लिए तैयार हैं। इस तरह सोलह घटा नौ है सात, चौदह घटा आठ है छह, तेरह घटा पाँच है आठ और आठ घटा सात है एक। और इससे भी हमें वही जवाब मिला जो पहले तरीके से मिला था। अब मैं साफ तौर पे कहूँगा कि घटाने के सवाल हल करने का इससे बेहतर कोई तरीका नहीं है, लेकिन ये तरीका लंबा है और कागज पर ज्यादा जगह घेरता है और कई बार याद रखना मुश्किल होता है कि कितने उधार लिए और दूसरी संख्या क्या बची वगैरह वगैरह। लेकिन पहले वाले तरीके में किसी भी मौके पर केवल दो संख्याएँ याद रखनी है। जब हम ये प्रक्रिया अपनाते हैं तो ये दो संख्याएँ हर चरण पर आसान हो जाती हैं। इसलिए मेरे विचार में ये आपके दिमाग को आसानी से समझ में आता है और इसमें उधार लेने की जरूरत भी नहीं होती है। उम्मीद है आपको ये काम का लगा होगा।